नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। साथियों, हम सभी प्रश्नोत्तरी हल कर रहे हैं, लगातार प्रश्नोत्तरी आपको दी जा रही है। प्रश्नोत्तरी के साथ साथ आपके कमेंट पर यह बात पूछी गई है कि Hindi sahitya के प्रमुख तथ्यों को भी बताएं। तो आज हम Hindi sahitya के प्रमुख तथ्य लेकर उपस्थित हुए हैं। आदिकाल से संबंधित, आधुनिक काल से संबंधित, मध्य रीति काल से संबंधित, ये सभी जो तथ्य हैं आदिकाल से लेकर आधुनिक काल तक कुछ तथ्यों को लेकर आए हैं। इसी तरह आप कमेंट पर मांगते रहेंगे तो हम और भी तथ्य आपके सामने लेकर उपस्थित होंगे। चलिए आज के तथ्यों पर बात करते हैं। सबसे पहले देखेंगे आधुनिक काल और आदिकाल। आदिकाल की संपूर्ण जानकारी यहाँ इस वीडियो में आपको मिलेगी। kaal vibhajan और naamkaran की समस्या पर चर्चा होगी। Hindi sahitya से संबंधित naamkaran जो विभिन्न कवियों के द्वारा दिए गए हैं, naamkaran पर चर्चा होगी। रीति काल का naamkaran क्या है, आधुनिक काल का naamkaran क्या क्या है, Hindi sahitya का आरंभ कब से माना जाता है, किसने कितने समय से माना है, और हिंदी का प्रथम कवि, हिंदी का प्रथम कवि किसे और किसने माना है, कौन है और किसने माना है। इसी तरह से हिंदी का, हिंदी की प्रथम रचना के बारे में भी जानेंगे। हिंदी की प्रथम रचना होने का गौरव किस रचना को मिला है। इस तरह से आज के वीडियो में इन सभी तथ्यों पर बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारे द्वारा दिए गए हर तथ्य से आप परिचित होते रहें। आइए चलते हैं आज के पहले तथ्य पर, आदिकाल का naamkaran. सबसे पहले आप देखेंगे आदिकाल का naamkaran जो है, चारण काल किसने कहा है, आदिकाल को चारण काल किसने कहा है? तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने आदिकाल को चारण काल कहा है। इसी तरह से संधि काल, आदिकाल को संधि काल किसने कहा? संधि काल, संधि चारण काल। तो संधि चारण काल जो कहा गया है रामकुमार वर्मा के द्वारा कहा गया है। आदिकाल को वीर गाथा काल किसने कहा है? तो रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को वीर गाथा काल नाम दिया है। इसी तरह से आरंभिक काल, आदिकाल को आरंभिक काल किसने कहा है? तो मिश्र बंधु ने आदिकाल को आरंभिक काल कहा है। मिश्र बंधुओं ने आदिकाल को आरंभिक काल कहा है। वीर गाथा काल रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। संधि चारण काल रामकुमार वर्मा ने कहा है और चारण काल ग्रियर्सन ने कहा है। इस तरह से आप देख पा रहे हैं आदिकाल के इतने naamkaran दिए गए हैं। इसके बाद आदिकाल naamkaran किसने दिया? Hindi sahitya के आदिकाल को आदिकाल नाम से किसने पुकारा है? Hindi sahitya के आदिकाल को आदिकाल नाम से द्विवेदी जी ने, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। और रसाल, डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल ने भी आदिकाल कहा है। इसी तरह से डॉक्टर नगेंद्र ने भी आदिकाल को आदिकाल कहा है। अगला है कि बीज वपन काल आदिकाल को किसने कहा? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को बीज वपन काल कहा है। इसी तरह से आदिकाल को वीर काल किसने कहा? तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने आदिकाल को वीर काल नाम दिया है। आगे चलते हैं कि सिद्ध सामंत काल किसने कहा आदिकाल को? तो आदिकाल को सिद्ध सामंत काल राहुल सांकृत्यायन ने कहा है। राहुल सांकृत्यायन सही नाम पढ़ेंगे। राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहा है। आदिकाल को अपभ्रंश काल किसने नाम दिया? तो आदिकाल को अपभ्रंश काल नाम धीरेन्द्र वर्मा, डॉक्टर बच्चन सिंह ने दिया। धीरेन्द्र वर्मा और डॉक्टर बच्चन सिंह ने दिया है। अंधकार काल, आदिकाल को अंधकार काल किसने कहा है? कमल कुलश्रेष्ठ ने आदिकाल को अंधकार काल कहा है। इसी तरह से आदिकाल को शून्य काल किसने कहा है? आदिकाल को शून्य काल नाम जो दिया है डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आदिकाल को शून्य काल नाम दिया है। आदिकाल को पुरानी हिंदी काल किसने कहा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने आदिकाल को पुरानी हिंदी काल कहा है। इस तरह से आगे चलते हैं। रीति काल का नामकरण Hindi sahitya में रीति काल के विभिन्न नामकरण दिए गए हैं। किसने कहा है? तो अलंकृत काल, रीत काल को अलंकृत काल किसने कहा? तो रीत काल को अलंकृत काल मिश्र बंधुओं ने कहा है, मिश्र बंधुओं ने। आदि का रीति काल को कलाकाल नाम किसने दिया? रीति काल को कलाकाल नाम किसने दिया? तो रमाशंकर शुक्ल रसाल ने रीति काल को कलाकाल नाम दिया है। रीति काल को श्रृंगार काल नाम किसने दिया है? रीति काल को श्रृंगार काल नाम डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने श्रृंगार काल नाम दिया है। रीति काल को रीति काल नाम से किसने पुकारा है? तो रीति काल को रीति काल नाम से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। इस तरह से आगे बढ़ते हैं। रीत का रीत श्रृंगार काल, भगीरथ मिश्र ने रीत काल को रीत श्रृंगार काल के नाम से कहा है, जाना है। इसी तरह से आधुनिक काल का naamkaran देखेंगे। आधुनिक काल का naamkaran देखेंगे। गद्य काल, आधुनिक काल को गद्य काल नाम से किसने पुकारा है? आधुनिक काल को गद्य काल नाम से रामचंद्र शुक्ल ने पुकारा है। आधुनिक काल को वर्तमान काल किसने कहा है? आधुनिक काल को वर्तमान काल किसने कहा है? वर्तमान काल मिश्र बंधु ने कहा है। आधुनिक काल को आधुनिक काल नाम किसने दिया है? आधुनिक काल को आधुनिक काल नाम डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने दिया है। आधुनिक काल को आधुनिक काल नाम डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने दिया है। इसी तरह से आधुनिक काल का नाम आधुनिक काल डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने भी कहा है। आधुनिक काल का आधुनिक काल नाम डॉक्टर नगेंद्र ने भी कहा है। इस तरह से आज हमने naamkaran से संबंधित प्रमुख नामों को जान लिया है। आइए हिंदी का आरंभ देखते हैं। हिंदी का आरंभ कब से और किसने माना है? डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने छह सौ तिरानवे ईस्वी से सातवीं सदी से Hindi sahitya का आरंभ माना है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने छह सौ तिरानवे ईस्वी से Hindi sahitya का आरंभ मानते हैं। इसी तरह से अगर देखें राहुल सांकृत्यायन ने, राहुल सांकृत्यायन ने कब से माना है? तो सात सौ उनहत्तर ईस्वी से, अर्थात आठवीं शताब्दी से, आठवीं सदी से राहुल सांकृत्यायन ने Hindi sahitya का आरंभ माना है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने सात सौ ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी तक Hindi sahitya का आरंभ माना है। तो इस तरह से आप आरंभ जान गए हैं। आरंभ जो है आगे देखेंगे कि मिश्र बंधुओं ने छह सौ तिरालीस ईस्वी से तेरह सौ नवासी तक Hindi sahitya का समय माना है। इसी तरह से आचार्य रामचंद्र शुक्ल विक्रम संवत एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक आ, Hindi sahitya का आरंभ मानते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी एक हज़ार ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी के बीच Hindi sahitya का आरंभ मानते हैं। इसी तरह से डॉक्टर नगेंद्र सातवीं सती शताब्दी के मध्य से चौदहवीं सदी के मध्य तक Hindi sahitya का आरंभ मानते हैं। डॉक्टर गणपत चंद्रगुप्त ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी से Hindi sahitya का आरंभ मानते हैं। आइए Hindi sahitya में प्रथम कवि किसे माना गया है, किसके अनुसार?
स्वयंभू छह सौ तिरानवे ईस्वी, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को प्रथम कवि माना है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को प्रथम कवि स्वीकार किया है। सरहपा को प्रथम कवि राहुल सांकृत्यायन ने और नगेंद्र ने माना है। सरहपा को प्रथम कवि राहुल सांकृत्यायन और नगेंद्र ने माना है, सात सौ उनहत्तर ईस्वी अर्थात आठवीं सदी। इसी तरह से पुष्य और पुण्य को किसने Hindi sahitya का प्रथम कवि माना है? पुष्य और पुण्य को शिव सिंह सेंगर ने प्रथम कवि स्वीकार किया है। पुष्य और पुण्य को, पुण्य को सेंगर ने प्रथम कवि स्वीकार किया है। राजा मुंज को किसने स्वीकार किया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल और चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने राजा मुंज को प्रथम कवि स्वीकार किया है। इसी तरह से अब्दुल रहमान को प्रथम कवि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं। अब्दुल रहमान को प्रथम कवि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं। इसी तरह से सालभद्र सूरी को गणपत चंद्र गुप्त प्रथम कवि स्वीकारते हैं। इसी तरह से विद्यापति मैथिली हिंदी डॉक्टर बच्चन सिंह को विद्यापति को डॉक्टर बच्चन सिंह ने हिंदी का प्रथम कवि स्वीकारा है। लेकिन बात यह है कि हिंदी का प्रथम कवि किस आधार पे किसने माना है। यदि इसके आधार पर देखा जाए हिंदी की प्रथम रचना, तो हिंदी के प्रथम कवि सरहपा की जो रचनाएं मिलती हैं, हिंदी का प्रथम कवि सरहपा को माना जाता है। जो इनकी रचनाएं मिलती हैं वे सभी मुक्तक हैं, अतः प्रथम रचना के नाम पर इनकी रचना प्रस्तुत नहीं की जा सकती। यदि एक ग्रंथ के रूप में हिंदी की प्रथम रचना का निर्धारण करना हो तो वह है श्रावकाचार। यह जैन आचार्य देवसेन कृत है। यह किसके द्वारा लिखी गई है? देवसेन के द्वारा लिखी गई है। इसका समय 933 ईस्वी या संवत 990 है। इसमें 250 दोहों में श्रावक धर्म का वर्णन किया गया है। गृहस्थ धर्म उस वर्णन का केंद्र है। इस तरह से आज के इस कालांश में हम सभी ने प्रथम कवि Hindi sahitya का आरंभ और Hindi sahitya के विभिन्न नामों को जाना है। इसी तरह से आपको और भी वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।